ओम नमः शिवाय। दोस्तों, आपका मेरे चैनल भक्ति की मूर्ति में स्वागत है। आज मैं सौभाग्य सुंदरी व्रत कथा लेकर आई हूँ। मार्गशीर्ष माह की शुरुआत हो चुकी है। इसे अगहन का महीना भी कहा जाता है। इस महीने की तृतीया तिथि को सौभाग्य सुंदरी व्रत रखा जाता है। यह व्रत सुहागिन महिलाओं के लिए बहुत खास होता है, क्योंकि इस दिन अखंड सौभाग्य की प्राप्ति के लिए व्रत करते हैं। इस व्रत की को रखने से दाम्पत्य जीवन में खुशहाली आती है। इससे जुड़ी कथा इस प्रकार है। यह एक पौराणिक कथा है। जब सती माता अपने पिता की बातों से नाराज हो गई और वहां शिव का अपमान देखकर अपने शरीर को त्याग देती है। शरीर को त्यागते समय वे अपने पिता से वादा करती हैं कि वे हर जन्म में हमेशा शिव की पत्नी के रूप में ही वापस आएंगी। फिर जब वे अगला जन्म माता पार्वती के रूप में ले लेती हैं और फिर शिव को पति के रूप में पाने के लिए कठोर तप करती हैं। उनकी इस तपस्या से भगवान शिव प्रसन्न होकर उन्हें पत्नी के रूप में स्वीकार कर लेते हैं। तभी से यह सौभाग्य सुंदरी व्रत की परंपरा चली आ रही है। इस व्रत को करने से माता पार्वती और भगवान शिव प्रसन्न होते हैं और अखंड सौभाग्य का वरदान देते हैं। यह व्रत करवा चौथ के समान ही होता है। महिलाएं सोलह श्रृंगार करती हैं और पति के साथ साथ संतान की सुख समृद्धि और घर में खुशहाली के लिए व्रत रखती हैं। इस व्रत को करने से जिसकी कुंडली में मंगल दोष होता है उससे छुटकारा मिलता है और अपार सौंदर्य की प्राप्ति होती है। इसकी दूसरी कथा इस प्रकार है। माता पार्वती की जय और विजय नाम की दो सखियां थी। एक दिन मुनि कन्याओं ने उससे पूछा कि आप दोनों तो सदा पार्वती के साथ रहती हैं, आपको तो पता होगा उनको क्या प्रिय है और किस कथा और मंत्र से वे प्रसन्न रहती हैं। तब उन्होंने कहा, सौभाग्य सुंदरी व्रत से बहुत प्रसन्न हो जाती हैं। उस दिन स्वच्छ वस्त्र पहने, सोलह श्रृंगार करे, फिर पार्वती के लिए एक वेदी बनाएं, उसे फूलों से सजाएं। सबसे पहले पितरों को नमन करें, फिर गणेश और नवग्रह का पूजन करें, फिर देवी के आठ नामों से उनकी पूजा करें और रात्रि जागरण करें। अगले दिन सुहाग की सामग्री सुहागिन स्त्रियों में बांट दें। इसे अखंड सौभाग्य का वरदान मिलता है। जो भी स्त्री इस व्रत को करती हैं, माता पार्वती उसके सुहाग की रक्षा करती हैं।